सम्मान्य शिक्षक साथियों, Jai Hind. साथियों, लर्निंग इंडीकेटर्स और लर्निंग आउटकम्स, इन दोनों में हमारे शिक्षक साथी बहुत भ्रम की स्थिति में रहते हैं और अक्सर इसी पर ज़्यादातर चर्चा करते हैं कि आखिर ये हैं क्या, इन दोनों में क्या अंतर है, क्या Difference है। कई बार मुझसे भी चर्चा करते हैं। तो साथियों, इस कालखंड में मैं आपको इस संबंध में पूर्णतः स्पष्ट कर दूंगा कि लर्निंग इंडीकेटर्स क्या होंगे और लर्निंग आउटकम्स किसे कहेंगे। सबसे पहले सामान्य अर्थों में समझ ले कि ये दोनों हैं क्या। दूसरी बात, मैं आपको कुछ उदाहरण देकर भी तब बताऊंगा कि लर्निंग इंडीकेटर्स इसे कहेंगे और लर्निंग आउटकम्स ये होंगे। इसके अलावा जैसा कि आप देख रहे हैं इस व्हाइट बोर्ड पर मैंने कुछ अंतर भी लिख के रखा है इन दोनों में, इन अंतर पर भी हम चर्चा करेंगे। साथियों, नाम को अगर हम देखें, सबसे स्पष्ट करें तो लर्निंग इंडिकेटर का आशय होता है सीखने के संकेतक, सीखने के सूचक या अधिगम के सूचक, ठीक है, जिससे हमें बच्चे सीख रहे हैं इस बात की जानकारी, सूचना मिले। ये बहुत सामान्य अर्थों में शाब्दिक अर्थ बताया। इसी तरह लर्निंग आउटकम्स की हम बात करें तो इसका आशय होता है सीखने के प्रतिफल या अधिगम की संप्राप्ति, ठीक है, अर्थात विद्यार्थी किसी पाठ्य वस्तु को पढ़ने समझने के पश्चात उससे संबंधित जो जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है, और उसका फिर अनुप्रयोग कर सकते हैं, तो वो कहलाती है सीखने की संप्राप्ति या सीखने के प्रतिफल। देखिएगा, अध्यापन की प्रक्रिया में लर्निंग इंडिकेटर और लर्निंग आउटकम्स ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण घटक हैं। सिखाने की प्रक्रिया में यदि लर्निंग इंडीकेटर्स का कोई शिक्षक प्रयोग करता है तो निश्चित तौर से वह अपने अध्यापन शैली में, अपने अध्यापन मेथड में सुधार कर सकता है। साथियों, इसको और भी सरल तरीके से हम समझे उदाहरण के माध्यम से। यदि हम विद्यार्थियों को पौधों में पोषण सिखाना चाहते हैं, चाहे वो प्राथमिक स्तर के विद्यार्थी हो या माध्यमिक स्तर के विद्यार्थी हो, दोनों स्तर के विद्यार्थियों को समझाने का तरीका अलग होगा, उनके समझने की जो कैपेसिटी है वो अलग होगी, ठीक है। तो पौधों में पोषण हमको सिखाना है और हम बच्चों को पूर्ण एक्टिविटी के साथ में टीचिंग एड्स का प्रयोग करते हुए सिखाना चाहते हैं, तो हम विद्यार्थी यदि मैदान में लेके जाए, जो हमारा विद्यालय होता है, विद्यालय के मैदान में, और वहां पर प्रत्यक्ष हम पौधों को दिखाएं, और बच्चों से हम चर्चा करेंगे कि भाई ये क्या है। बच्चे उसमें बताएंगे, अपनी प्रतिक्रिया दर्शाएंगे, भाई ये पेड़ है, पौधा है, है ना। फिर हम उसके विभिन्न भागों के बारे में पूछ सकते हैं कि ये क्या है, तो बच्चे निश्चित तौर से उसमें उत्तर देंगे कि ये तना है, ये पत्ती है, ये डाली है, फल है, फूल है, ये सब सारी जानकारी हमको देंगे। ठीक है, हम फिर बच्चों को वहां पर और पूछ सकते हैं कि ये जो पौधे हैं या पेड़ है, ये अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं। उसमें कुछ बच्चे सही उत्तर देंगे कि भाई जड़ से प्राप्त करते हैं। ठीक है, कुछ बच्चे ये भी कह सकते हैं कि पता नहीं है कि कहाँ से प्राप्त करते हैं। कुछ बच्चे ये भी कह सकते हैं कि ये पत्ती से प्राप्त करते हैं। अलग अलग तरीके से बच्चों के उत्तर हो सकते हैं और जब बच्चे उत्तर देंगे उन उत्तरों के आधार पर हम ये तय करते हैं कि हमारे बच्चे कितने सीख रहे हैं या सीखने की ओर किस प्रकार से अग्रसर हैं। ठीक है, और ये संकेतक है। और जब हम उस पेड़ के बारे में बहुत सारी जानकारी, बहुत सारी बातें जब बच्चे को हम बता देंगे कि भाई ये पेड़ है, इसमें जड़ें जमीन के अंदर होती हैं जो कि जमीन से पानी और खनिज लवण को सोखती हैं और वो तने के माध्यम से डालियों होते हुए पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य करती हैं। इसी तरह से हम उसके अन्य भाग तने का काम बता समझा देंगे, तने के कार्य समझा देंगे। इसी तरह डाली, पत्तियां, फल और फूल के बारे में हम विस्तार से जब बच्चों को बताएंगे, चर्चा करेंगे, तो फिर वो जो कुछ भी अपनी प्रतिक्रिया को दर्शाएंगे या वो आपस में जो चर्चा करेंगे किसी अन्य पौधों को लेकर के, ठीक है। और पौधों के संदर्भ में हम कई तरह की बातें बच्चों को पूछ सकते हैं, जैसे पत्तियों के आकार की हम चर्चा करें, कुछ पौधे छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, तो इस पे जब चर्चा करेंगे तो विद्यार्थी अपनी प्रतिक्रिया को दर्शाएंगे और वे उसके बारे में कुछ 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 ना कुछ बताने का प्रयास करेंगे। तो जो कुछ भी हम देखेंगे तो इस बात से हम अंदाजा लगाएंगे कि हमारे विद्यार्थी सीख रहे हैं, और यही होते हैं लर्निंग इंडीकेटर, सीखने के संकेतक। ठीक है, अब देखिए इसी में लर्निंग आउटकम समझिएगा, लर्निंग आउटकम्स क्या है। जब हम बच्चों की सब बातों को सुन लेंगे, बच्चों के द्वारा जो भी बातें अभिव्यक्त की जा रही हैं, ठीक है, उनके द्वारा जो भी प्रतिक्रिया दर्शाई जाएगी आपके पूछने पर या वो आपस में जो चर्चा करेंगे, उसको आप ध्यान में रखते हुए अपनी पढ़ाने की जो प्रक्रिया प्रोसेस है उसको और भी बेहतर बनाते हुए जब अध्यापन करेंगे तो विद्यार्थी निश्चित तौर से पेड़ के विभिन्न अंगों के बारे में जान लेंगे कि भाई ये पेड़ के विभिन्न ये अंग हैं, जड़ है, तना है, ठीक है, इसी प्रकार डाली है, पत्ती, फूल, फल है, इनके क्या क्या कार्य है उनके बारे में वो जान जाएंगे, समझ जाएंगे। तो यही हमारा सिखाने का उद्देश्य भी था और यही क्या होगा, लर्निंग आउटकम्स होगा, यानी बच्चे पेड़ के या पौधे के विभिन्न भागों के बारे में जानते हैं और उनके कार्यों को भी समझते हैं।
आगे के हम प्रोसेस देखें, फिर बच्चों से हम पेड़ के द्वारा या पौधे के द्वारा स्वयं का भोजन निर्माण की प्रक्रिया पर चर्चा करेंगे। तो उसमें बच्चे अपनी तरफ से बताएंगे। जैसे पूर्व में मैंने आपको बताया कि भी कुछ बच्चे ये कह सकते हैं कि जड़ों के द्वारा प्राप्त करते हैं, कुछ पत्तियों के द्वारा प्राप्त करते हैं, कुछ कुछ भी नहीं बताएंगे, कुछ कहेंगे कि तने के द्वारा ही मतलब भोजन बनता है, है ना। तो इस तरह की चर्चा हमारे प्राथमिक स्तर के विद्यार्थी कर सकते हैं और माध्यमिक स्तर के जो विद्यार्थी है अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर वो बहुत कुछ इसके बारे में बता सकते हैं। ठीक है, उसमें कुछ बातें सही भी हो सकती है, कुछ बातें आ, सही नहीं भी हो सकती। तो ये क्या होंगे, हमारे लर्निंग इंडीकेटर्स होंगे। अब फिर हम बच्चों को आ, जो जमीन के अंदर से पानी और खनिज लवण प्राप्त करते हैं और किस तरह से ये पत्तियों तक पहुंचता है, ये पूरी प्रोसेस के हम समझाएंगे। इसके अलावा प्रकाश संश्लेषण क्रिया, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के बारे में बच्चों को हम समझाएंगे कि किस तरह से सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पत्तियों के हरे रंग के कारण अपना भोजन तैयार करते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को जब हम समझाएंगे तो बच्चे समझ जाएंगे। और जब बच्चे समझ जाएंगे और उसके बारे में जब हम देखेंगे कि बच्चे ने पूरा सीख लिया है और उसके संबंध में संपूर्ण जानकारी दे पा रहा है, इसका मतलब उसको ये जो लर्निंग आउटकम्स है ना, सीखने की जो संप्राप्ति वो उसको मिल चुकी है। हमको इंडिकेटर शुरू में मिले कि हमारे बच्चे क्या जानते हैं, कितना जानते हैं, और जितना जानते हैं उसके आधार पर फिर हम अपनी पढ़ाने की प्रोसेस में सुधार करते हुए बच्चों को और भी बेहतर तरीके से बेहतर टीचिंग एड्स का प्रयोग करते हुए उनको समझाते हैं। तो अंत में हमको क्या प्राप्त हो जाती है, वो उनका लर्निंग आउटकम प्राप्त हो जाता है। अब आप समझ गए होंगे कि लर्निंग इंडीकेटर्स क्या है, अर्थात लर्निंग इंडीकेटर्स जो हैं वो बच्चे के लर्निंग आउटकम्स के पूर्व की प्रक्रिया होती है। हमको ये ज्ञात होता है कि हमारे बच्चे सीखने की प्रक्रिया में आगे बढ़ रहे हैं या कितना जानते हैं। ठीक है, और जब हमको पता चल जाता है कि हमारे बच्चे इतना जानते हैं या कुछ उसमें सुधार की और आवश्यकता है, उस आधार पर हम अपनी शिक्षण प्रक्रिया, शिक्षण प्रोसेस में परिवर्तन करते हैं, उसमें और सुधार करते हैं, नए नए टीचिंग एड्स का यानी टी एल एम का प्रयोग करते हैं और उस आधार पर समझा करके हम उस लर्निंग आउटकम को प्राप्त करते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर लर्निंग इंडीकेटर्स क्या हुए थे। लर्निंग इंडीकेटर्स ये थे कि पौधे बच्चे पौधों के बारे में, पेड़ों के बारे में चर्चा करते, उनके जो अंग हैं जैसे जड़, तना, फूल, पत्ती, फल, इसके बारे में बता बताते हैं। ठीक है, इसमें यह भी होगा कि पौधे अपनी जड़ों के द्वारा भोजन प्राप्त करते हैं, ये इस पर बच्चे बता सकते हैं। ये क्या होंगे, लर्निंग इंडीकेटर्स। अब इसमें लर्निंग आउटकम्स क्या हो जाएंगे, इसमें यह हो जाएंगे कि विद्यार्थी पौधे के विभिन्न भागों के बारे में जानते हुए उनके कार्यों को बता पाते हैं। ठीक है, ये हो गया।
इसके अलावा अगला लर्निंग आउटकम क्या होगा? विद्यार्थी जानते हैं कि पौधे अपने जड़ों के द्वारा पानी और खनिज लवण को सोख करके तने की सहायता से पत्तियों तक पहुंचाते हैं और प्रकाश संश्लेषण क्रिया क्या है उसके बारे में जानते हैं। तो ये क्या हो जाएंगे इसके लर्निंग आउटकम। जबकि इंडिकेटर क्या हो जाएंगे कि एक प्रोसेस कि भाई वो इसके बारे में जान रहे हैं, समझ रहे हैं, ठीक है, जिसके आधार पर हम हमारे पढ़ाने की प्रक्रिया में और भी गति ला सकते हैं। तो साथियों, मैंने आपको उदाहरण के माध्यम से बताने का प्रयास किया कि लर्निंग इंडिकेटर क्या है और लर्निंग आउटकम क्या है। अब देखिएगा, मैंने यहाँ पर कुछ अंतर भी लिख कर रखे हैं, इनके माध्यम से हम समझ लेते हैं कि ये दोनों में क्या अंतर है। सबसे पहला है लर्निंग इंडिकेटर में कि विद्यार्थी अध्यापन की गई विषय वस्तु को सीख रहे हैं, इसकी जानकारी प्राप्त होती है। लर्निंग इंडिकेटर से हमको इस बात की जानकारी प्राप्त होती है कि जो कुछ हम पढ़ा रहे हैं या जो कुछ हमको पढ़ाने का हमारा उद्देश्य है, उस उद्देश्य की प्राप्ति में बच्चे सीखने में गति प्राप्त कर रहे हैं, इस बात की हमको जानकारी होती है। तो उन्हीं बातों को, उन्हीं बिंदुओं को हम क्या कहते हैं, लर्निंग इंडिकेटर कहते हैं। जबकि मैंने लर्निंग आउटकम में लिखा है कि अध्यापन के पश्चात विद्यार्थी विषय वस्तु से जो ग्रहण करता है वह लर्निंग आउटकम होता है। हम जब पूरी पढ़ाने की प्रक्रिया संपन्न कर देते हैं, इसके पश्चात विद्यार्थी उस विषय वस्तु से जो कुछ सीख लेता है या उसको सीख जाना चाहिए, वही क्या होता है, लर्निंग आउटकम होता है। सीखने की संप्राप्ति, अधिगम संप्राप्ति होती है। ठीक है। दूसरा है विद्यार्थी सीख रहे हैं, बच्चों की विविध प्रतिक्रियाओं क्रियाकलापों से पता चलता है। लर्निंग इंडिकेटर की जो जानकारी है हमको बच्चों के क्रियाकलापों और उनके द्वारा दर्शाई जाने वाली प्रतिक्रियाओं से हमको पता चलता है कि बच्चे सीख रहे हैं। तो यही क्या है, लर्निंग इंडिकेटर। अर्थात लर्निंग इंडिकेटर की जानकारी हम बच्चों की प्रतिक्रिया और उनके क्रियाकलापों से लगा सकते हैं। ठीक है। और इसमें है कि अपने अध्ययन में आगे सीखी गई वस्तु का अनुप्रयोग करता है, वही लर्निंग आउटकम है। विद्यार्थी को जब हम अध्यापन कराते हैं और जो भी विषय वस्तु है उसको जब वह सीख लेता है और फिर उससे संबंधित आगे की जानकारी पर प्राप्त कर सकता है, अर्थात जो सीखा गया ज्ञान है उसका वह अनुप्रयोग अर्थात अपने जीवन में उसका उपयोग करता है जहां भी आवश्यकता पड़ती तब, तो वही क्या है, लर्निंग आउटकम है। अगला है इसमें इंडिकेटर में कि यह लर्निंग आउटकम के आगे की प्रोसेस होती है, जो प्रतिफल प्राप्त होने वाले हैं उसकी अग्रिम सूचना प्राप्त होती है। जैसा कि पूर्व में मैंने आपको बता दिया कि जो लर्निंग इंडिकेटर्स है वो लर्निंग आउटकम के पहले की प्रक्रिया होती है।
हमको जो लर्निंग आउटकम्स बच्चों के अंदर स्थापित करना है, अर्थात जिन लर्निंग आउटकम्स की हमको प्राप्त करवाना है विद्यार्थी को, उसके पहले की प्रोसेस ये होती है, हम विद्यार्थी से चर्चा करते हैं, उसके उसको कई तरह के हम प्रश्न भी पूछते हैं, किसी क्षेत्र में विशेष में हम जानकारी प्राप्त करते हैं, उनसे आपस में चर्चा करवाते हैं और हम जानने का प्रयास करते हैं कि हमारे बच्चे सीख रहे हैं या नहीं सीख रहे हैं। ठीक है, तो ये लर्निंग आउटकम्स के पहले की प्रोसेस होती है, प्रक्रिया होती है। जबकि जो लर्निंग आउटकम है यह लर्निंग इंडिकेटर के बाद की प्रोसेस होती है। अंततः विद्यार्थी अध्यापन की गई विषय वस्तु को सीख लेता है और लर्निंग आउटकम्स लर्निंग इंडिकेटर के बाद की प्रक्रिया होती है। और इसमें यह हमको मालूम हो जाता है कि हमारे विद्यार्थी ने जो विषय वस्तु की इन अमुक अमुक बातों को सीख लिया है या उसने जो कुछ भी उसको सीख जाना चाहिए उसको उसने प्राप्त कर लिया है। आगे हम देखते हैं चौथा, इसकी जानकारी कक्षा, कक्षा से बाहर, मित्रों से आपसी चर्चा आदि से मिलती है। लर्निंग इंडिकेटर की जानकारी जो है विद्यार्थियों की आपसी चर्चा, कक्षा के अंदर चर्चा, कक्षा के बाहर चर्चा, उनके आपस में बातचीत करना, अपनी प्रतिक्रिया को दर्शाना, इस बात से हमको लर्निंग इंडिकेटर की जानकारी होती है। जबकि विद्यार्थी से पूछने पर या कहीं सीखी गई पाठ्य वस्तु के अनुप्रयोग से पता चलता है। जब हम बच्चे को पूछते हैं जिस विषय वस्तु को हमने पढ़ा दिया है तो वह उसके बारे में बता पाता है। इससे हमको जानकारी मिलती है कि बच्चे ने जो लर्निंग आउटकम्स है अर्थात अधिगम जो प्रतिफल है उसको प्राप्त कर लिया है। ठीक है, आगे है शिक्षक द्वारा पढ़ाए जाने की प्रक्रिया में बच्चों से बीच बीच में संकेत मिलते हैं कि विद्यार्थी सीखने की प्रक्रिया में आगे बढ़ रहे हैं। सीखने के संकेतक में क्या होता है? अध्यापन कराता है या अध्यापन के लिए कई तरह की गतिविधियां करता है, खेलों का आयोजन करता है, उसी समय बीच बीच में शिक्षक को जानकारी मिलते जाती है कि विद्यार्थी सीख रहे हैं या उनमें कितनी कमियां हैं, क्या और करने की आवश्यकता है। तो यही क्या है, लर्निंग इंडीकेटर्स हैं, सीखने के संकेतक हैं। जबकि लर्निंग आउटकम्स में किसी पाठ के वे तत्व होते हैं जिन्हें विद्यार्थियों को सीख लेना आवश्यक होता है। अर्थात किसी पाठ्य वस्तु को अध्यापन कराने का, पढ़ाने का जो उद्देश्य होता है, हमारा मकसद होता है, और उस मकसद को विद्यार्थियों को प्राप्त कर लेना चाहिए उन तत्वों को, तो वही क्या होते हैं, लर्निंग आउटकम्स होते हैं। आगे हम देखते हैं तो ये सिखाने की प्रक्रिया में सहायक होते हैं। लर्निंग इंडिकेटर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनका यदि हम महत्व जान ले तो निश्चित तौर से ये हमारे जो सिखाने की प्रक्रिया है, जो कुछ हम विद्यार्थियों को पढ़ा रहे हैं, सिखा रहे हैं, जिस भी हम मेथड का प्रयोग कर रहे हैं, प्रक्रिया का पालन कर रहे हैं, गतिविधियों का आयोजन कर रहे हैं, उनमें काफी सहायता पहुंचाते हैं। ये लर्निंग इंडिकेटर हमको ये सूचना देते हैं कि हमें बच्चों को किस तरह से सिखाने की आवश्यकता है और उस आधार पर हम अपनी प्रक्रिया को बदल करके हम बच्चों को बेहतर तरीके से सिखा सकते हैं। जबकि ये हमारे अध्यापन के लक्ष्य एवं गतिविधियों के निर्माण को निर्धारित करते हैं। देखिएगा, जो लर्निंग आउटकम्स होते हैं ये हमारी गतिविधियों के निर्माण में सहायक होते हैं, अर्थात जिस लर्निंग आउटकम को हमको विद्यार्थियों को प्राप्त कराना है उसके लिए किस प्रकार की गतिविधियों का हमको आयोजन करना चाहिए उस बात में सहायक होते हैं, और साथ ही ये अध्यापन का जो हमारा लक्ष्य है उसको निर्धारित करने में हमारी सहायता करते हैं। ठीक है, आगे देखिएगा, सातवां बिंदु है लर्निंग इंडीकेटर्स के आधार पर शिक्षक अपनी रणनीति मेथड में परिवर्तन कर सकता है। साथियों, यही बात मैंने इसके पूर्व में बताई कि जो लर्निंग इंडीकेटर्स की मदद से एक शिक्षक अपने द्वारा अध्यापन की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, मेथड है, उसमें वह बदलाव कर सकता है, क्योंकि इसकी सूचना मिलती है कि यदि हमको सही लर्निंग इंडीकेटर्स मिलेंगे, यानी अर्थात सही संकेतक मिलेंगे कि बच्चे सीख रहे हैं, तब तो हमारी वही मेथड रहेगी। किंतु यदि हमको ऐसा पता चल रहा है कि नहीं, हमारे बच्चे नहीं सीख रहे हैं या वो गलत दिशा की ओर जा रहे हैं, तब तो फिर हमको हमारे पढ़ाने की मेथड में परिवर्तन करने की आवश्यकता होगी। आगे हम देखेंगे इसमें शिक्षक द्वारा अपनाई जाने वाली अध्यापन की मेथड का उद्देश्य लर्निंग आउटकम्स प्राप्त करना होता है। साथियों, शिक्षक जो भी मेथड का प्रयोग करता है उस मेथड का उद्देश्य होता है कि उसे बच्चों के अंदर जो सीखने की संप्राप्ति है उसको स्थापित करना है, अर्थात उस विषय वस्तु से जो भी चीजें बच्चों को सिखाना चाहता है वो उस सीखने की संप्राप्ति से ही निर्धारित होते हैं। ठीक है, आगे हम देखते हैं लर्निंग इंडिकेटर किसी पाठ या विषय वस्तु के अध्यापन में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकते हैं। साथियों, लर्निंग इंडीकेटर्स की हम बात करें तो देखिए, जब हम विद्यार्थियों से जानकारी प्राप्त करते हैं कि हमारे बच्चे सीख रहे हैं या नहीं सीख रहे हैं, या उनको कितना पूर्व ज्ञान है, कितनी जानकारी है, तो उसमें बच्चे सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह की बातें बता सकते हैं। सकारात्मक का आशय यह है कि जो विषय वस्तु हम सिखाना चाहते हैं उसके बारे में उनको सही जानकारी है, और नकारात्मक का आशय यह है कि जिस विषय वस्तु को हम सिखाना चाहते हैं, जिस लर्निंग आउटकम को हम प्राप्त कराना चाहते हैं, उससे संबंधित सही जानकारी विद्यार्थी को नहीं है। तो इस दोनों तरह की जानकारी जो हमको प्राप्त होती है और इसके आधार पर फिर शिक्षक अपनी रणनीति में सुधार करता है और तय करता है कि उसे किस तरह से, यानी विद्यार्थियों को किस तरह से पढ़ाया जाए। और लर्निंग आउटकम्स में हम देखते हैं किसी पाठ के लिए लर्निंग आउटकम्स निश्चित होते हैं कि विद्यार्थियों को इस पाठ से इतना सीखना ही है। साथियों, हमारे विद्यार्थियों के लिए जो विषय वस्तु निर्धारित की जाती है अर्थात जो पाठ बनाया जाता है, उस पाठ से हम कुछ निश्चित बातों को बच्चों को सिखाना चाहते हैं, अर्थात किसी पाठ के लिए, किसी विषय वस्तु या प्रकरण के लिए निश्चित लर्निंग आउटकम्स होते हैं कि भाई हमको ये बच्चों को सिखाना है। ठीक है, अब उसके जो सीखने के संकेतक है वो अलग अलग हो सकते हैं, कई तरह से बच्चे प्रतिक्रिया दर्शा सकते हैं, किंतु उस पाठ के जो लर्निंग आउटकम्स है, अधिगम प्रतिफल है, वो लगभग पूर्व से निश्चित होते हैं कि इसमें हमको बच्चों को ये सिखाना है। ठीक है, तो साथियों, इस कालखंड में मैंने आप लोगों को लर्निंग इंडिकेटर और लर्निंग आउटकम्स इन दोनों में अंतर स्पष्ट करने का प्रयास किया। आशा यह वीडियो, यह जानकारी आपको काफी ज्ञानवर्धक और रोचक लगी होगी। इसी आशा और विश्वास के साथ इस कालखंड से विदा लेता हूं। अगले कालखंड में पुनः मुलाकात होगी किसी नए प्रकरण को लेकर। तब तक नमस्कार, Jai Hind, वंदे मातरम।